नमस्कार, आज हम बनाने जा रहे हैं बालों का लेप। जैसे आपके बालों में समस्या है, बाल झड़ते हैं, बालों में रूसी रहती है, बाल गर्मी से झड़ते हैं, बालों में चमक नहीं रहती है, ये सब समस्या हल करने के लिए हम लेप बना रहे हैं। ये नारियल को हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। अब इसको हम पीस के इसका दूध निकालेंगे। इसे थोड़ा सा पानी डाल के पीस लेंगे। नारियल तो सेहत के लिए वैसे ही फ़ायदेमंद रहता है। आप इसका इस तरह करके लगाएँगे तो और ही अधिक अच्छा रहेगा। ये नारियल हमने पीस लिए हैं। अब इसे हम चाहे कपड़े लगाकर छान लें या कोई छन्नी से छान लें। हम इसमें डाल के चम्मच से दबा दबा करके इसका दूध निकाल लेंगे। नारियल तो ऐसे भी खानी भी चाहिए, खाने में भी बहुत फ़ायदेमंद होती है और पीस के इसका लेप लगाएँगे दूध का, ये भी बहुत अच्छा होता है। बालों में चमक आती है, रूसी की समस्या होती है, पित्त की समस्या होती है, जैसे गर्मी शरीर में होती है, ये सब समस्या दूर होती है। हमने दो चम्मच मेथी लिए हैं, इसको पीस लिए हैं। अब इसी दूध में इसको मिला देंगे। ये मेथी हम दूध में फुला देंगे, छः से सात घंटा तक फूलेगी तो दूध को सोख लेगी। अब अच्छे से हम मेथी को दूध में मिक्स कर देंगे और छः सात घंटे के लिए इसे रख देंगे। मेथी तो वैसे ही आपको फुला कर खानी चाहिए, ये बहुत फ़ायदा करती है, हड्डियों को दर्द को मारती है और जो बालों की समस्या होती है उसको भी दूर करती है। देखिए छः से सात घंटे हो गए हमारे, इस तरह मेथी ने दूध को सोख लिया है। अब इसे हम बालों में लगाएंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। जो गाढ़ा है ना, थोड़ा सा हल्का पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी मत डालिए कि बालों में लगाने के बाद ये गिरने लगे। थोड़ा पानी लगाओ, जैसे मालिश करते सर में बने। और सर में जब लगाओ तो अच्छे से इसकी मसाज करो तो बहुत ही अच्छा रहता है। लगाने के बाद एक से दो घंटे तक इसको बालों में रखना चाहिए। ये हमने थोड़ा पानी डाल के इसको मिला दिए हैं। इतने गाढ़ा इसको रखना है, तभी मसाज करने में अच्छा रहता है। ये लेप आप लगा कर देखिए, आपको ज़रूर ये लेप फ़ायदा करेगा। आप ये लेप लगाइए, फिर हमको कमेंट करके बताइए आपको कैसे लगा ये लेप। आप भी लगाइए और दूसरों को भी बताइए। ऐसे ही और वीडियो के लिए Prabha ki Rasoi को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। आपको ये वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें, Prabha ki Rasoi को सब्सक्राइब करें। ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।